आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक ऐसा बन जो प्रोटीन और फ़ाइबर से भरपूर है और ये हेल्दी है। इसमें हम किसी भी तरह का कोई आटा यूज़ नहीं करेंगे और ना ही हम मैदा यूज़ करेंगे, ना सूजी। ये बनाएँगे हम बिना ईस्ट के और खाने में ये बहुत टेस्टी लगता है। तो चलिए मेरे साथ ये हेल्दी से बन को बनाने के लिए क्या आप तैयार हैं? तो आ जाइए। ग्लूटेन फ्री बन बनाने के लिए हमें चाहिए एक कटोरी लाल मसूर की दाल। ये देखने में कुछ ऐसी लगती है। तो इसे हम तीन चार बार पानी से धो लेंगे और एक खुले बर्तन में इसे रखेंगे ताकि ये फूल जाए अच्छे से। पानी ज़्यादा डालेंगे। ये लगभग फूल करके डबल हो जाती है। तो ढक करके हम पाँच घंटे के लिए रख देंगे। पाँच घंटे बाद ये हमारी अच्छे से फूल गई है, लगभग डबल हो गई है। और अब हम इसका पानी निकाल देंगे, छन्नी में निकाल लेंगे। और अब एक ग्राइंडर जार लेंगे, उसमें अपनी ये दाल को डालेंगे। और अब इसमें कुछ चीज़ें डालेंगे हम इसको टेस्टी बनाने के लिए। इसको बहुत ज़्यादा हेल्दी बनाने के लिए हम डालेंगे तीन चम्मच रोल्ड Oats और तीन चम्मच हम डालेंगे इसबगोल और वन फोर्थ कप डालेंगे हम पानी। आपको पीसने में जितना पानी लगे वो आप ले लीजिए, बहुत पतला नहीं करना, गाढ़ा सा पेस्ट बनाना है। ये हमारी अच्छे से पीस गई है, एकदम स्मूथ बनाएँगे। और अब इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। अब कुछ चीज़ें मिलाएँगे, नमक मिलाएँगे स्वाद अनुसार और अच्छे टेस्ट के लिए हम डालेंगे इसमें Oregano, इसमें बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। और मिक्स करेंगे।
और दो चम्मच हम डालेंगे इसमें Oil. दो टेबलस्पून है। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसके अंदर हमने डाला है एक चम्मच Baking Powder, एक टीस्पून है और हाफ़ टी स्पून है सोडा, Baking Soda और एक चम्मच इसमें Vinegar डाला है। आप Vinegar की जगह लेमन भी डाल सकते हैं और इसमें थोड़ा पानी ऐड करेंगे, थोड़ा जो है हल्का सा पतला करेंगे। और यहाँ पर हम जो बन है उसको हम ग्रीस करे हुए पेपर के ऊपर लगाएँगे। हम इसे बेक करेंगे। तो पहले आप बटर पेपर के ऊपर Oil कर लीजिए, लगा लीजिए और फिर इसको गोल करते हुए अपने ये जो डो है इसको गोल करते हुए हम अच्छी क्वांटिटी में डालेंगे। और ऊपर से लगाएँगे हम Chilli Flakes. गीले हाथों को कर लीजिए या आप Oil लगा लीजिए हाथ में, तब अच्छे से बन जाते हैं। अच्छे से पेड़े की तरह बनाएँगे इसको। और इसमें डाल रहे हैं हम Sesame Seeds, Oats डाल रहे हैं ऊपर, देखने में सुंदर लगते हैं। Pumpkin Seeds डालेंगे, अलसी के बीज डालेंगे। और 180 डिग्री पे हम पहले प्री हीट करेंगे 10 मिनट के लिए, फिर 20 मिनट हम टाइम दे करके इसको बेक करेंगे। जब तक हमारे बेक हो रहे हैं तो हम इसका एक चिल्ला भी बना लेते हैं, थोड़े से बैटर जो है उसका, उसमें हम थोड़ा पानी मिक्स करेंगे, थोड़ा पतला घोल लेंगे। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना ताकि वो बिल्कुल पतला ना हो जाए।
ये देखिए, ऐसा हमारा बैटर तैयार कर लेंगे। और अब एक नॉन स्टिक पैन लेंगे और उसमें डालेंगे एक चम्मच Oil. सब तरफ़ अच्छे से फैलाएँगे और मीडियम हीट पर हम इसको रखेंगे और बैटर डालेंगे हम और चारों तरफ़ अच्छे से फैलाएँगे। ये भी हमारा हेल्दी चिल्ला तैयार होता है। और ऊपर से लगाएँगे Flax Seeds. ऊपर से पहले अच्छे से सिक जाए, सूख जाए थोड़ा, तब हम डालेंगे Oil. मीडियम हीट पे हम सेकेंगे इसको। अभी हमारा गीला है तो जब अच्छे से सूख जाएगा तो पलट लेंगे। चाहे तो आप इसको ढक कर भी पका सकते हैं। सब तरफ़ से अच्छे से सेकेंगे और ऊपर से Oil लगाएँगे। बस अच्छे से सेक लेंगे ताकि हमारा ये कच्चा ना रहे। यह हमारा सिक गया है। आप चाहें तो आप इसे खा सकते हैं धनिया पुदीने की चटनी के साथ। यहाँ पे मैं एक सॉस बना रही हूँ। ये हमने मेयोनीज़ लिया है और उसमें डाली है हमने धनिया की चटनी, धनिया पुदीने की। और दूसरी तरफ़ मैंने दूसरा लिया है मेयोनीज़ और उसमें डाली है लहसुन वाली चटनी डाली है, शेज़वान सॉस। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो इसके साथ खा सकते हैं आप। ये तो सिंपल चटनी के साथ भी अच्छा लगता है।
देखिए, हमने दोनों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब ये हमारी मिंट वाला और गार्लिक वाला तैयार है। हम इसका रोल बना रहे हैं। दोनों को अच्छे से लगाएँगे हम। अब Cucumber स्लाइस लगाएँगे, Onion. चाहें तो आप इसमें पनीर भी डालकर कद्दूकस करके डाल सकते हैं। टमाटर लाएँगे। ये हमारा हेल्दी रोल तैयार है। ब्रेकफास्ट में खाइए, बढ़िया लगता है। और यहाँ पे हमारे बन जो हैं वो तैयार हो गए हैं, बीस मिनट हो गए हैं और अच्छे से बेक हो गए हैं। तो अब इसे हम पूरी तरह से ठंडा करेंगे और इससे पहले हम जैसे निकाल के लाएँ, आप ओवन से निकालें, उसके बाद इसमें बटर लगाएँगे। इससे ये सॉफ्ट बने रहते हैं। अच्छे से ग्रीस कर लेंगे बटर से। लीजिए, तैयार है हमारे बेहद टेस्टी ये बन। अब हम इसको बीच में से काटेंगे एक साथ। मैं इसमें सैंडविच बनाऊंगी इसका बर्गर की तरह। तो ये देखिए हमारे बहुत सॉफ्ट बने हैं। और अब हम इस पे लगाएंगे अपने मेयो दोनों जो बनाए थे, Cucumber स्लाइस, Onion और टमाटो स्लाइस लगाएंगे। दूसरे में मिर्च चटनी वाला। आप चाहें तो इसमें Oregano लगा सकते हैं और ब्लैक पेपर और Salt भी लगा सकते हैं अंदर। तैयार है हमारे बहुत टेस्टी दोनों चीज़ें। आप भी इसे बनाइए। चलिए जी, अब है टेस्टिंग की बारी। ये बहुत टेस्टी लगता है और इसमें जो हमने चटनी लगाई है, मेयो लगाया है, उससे तो इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। आप इसे सिंपल मेयोनीज़ के साथ या चटनी के साथ भी खा सकते हैं। जो ग्रीन चटनी होती है उसके साथ भी आप खा सकते हैं, धनिया पुदीने की चटनी के साथ बहुत बढ़िया लगता है। और ये चिल्ला भी देख लेते हैं कैसा लग रहा है।
बहुत बढ़िया, ये भी बहुत बढ़िया लगता है। चाहे तो आप इसके छोटे छोटे पीसेस करके टमाटर, Cucumber और पनीर के साथ भी आप इसको सर्व कर सकते हैं। बहुत बढ़िया हेल्दी है, नाश्ते में इसे ज़रूर बनाइए। तो फिर हम मिलेंगे किसी नई रेसिपी के साथ। जब तक अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए और सदा मुस्कुराते रहिए। Thank you.